हेलो फ्रेंड्स मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है और मेरा नाम है मिलिंद कुमार गौतम और मैं आपको क्लास 12 का यूनिट 2 सॉल्यूशन चैप्टर सिखा रहा हूँ हम यहां पर कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी अल्रेडी पढ़ चोके हैं अपने पिछले वीडियो में यहां पर मैं बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक आपको सिखाने वाला हूँ जो की है abnormal molar mass यह टॉपिक सिर्फ उन्हीं question में apply होगा जिसमें जो solute दिया गया होगा वो dissociate होगा means weak electrolyte होगा कुछ fraction में dissociate होगा ionize होगा या फिर associate होगा हम सबजेंगे यह दोनों terms का मतलब क्या है तो शुरू करते हैं दोस्तों dissociation का मतलब होता है एक से ज़्यादा ion में convert हो जाना जैसे यहाँ पर हमने one mole लिया और यह ionize हो गया एक से ज़्यादा में उसको कहा जाएगा dissociation या फिर ionization second में association में यहाँ पर हमने two mole लिये हैं और यहाँ पर product में one mole में conversion हो गया है इसको कहा जाएगा association मींस दो या दो से ज़्यादा molecule जो भी हैं वो आपस में dimerize हो गये हैं trimerize या tetramerize हो गये हैं जैसे हमने polymer में देखा है यहाँ पर दो molecule आपस में associate हुए हैं तो इसको कहा जाता है dimerization तो यह है dimer formation यहाँ पर जो तो molecule हैं वो आपस में एक दूसरे से hydrogen wand से attach हो जाते हैं कुछ इस तरीके से यह benzoic acid एक molecule दूसरे molecule से hydrogen wand से attach हो गया है अब कोई भी compound कितना dissociate या associate होता है उसको हम degree, percentage या fraction of dissociation, association से so करते हैं और उसको alpha से represent किया जाता है यहाँ पर होगा alpha is equal to number of mole dissociated upon total number of mole taken यानि जितने number of mole dissociate हुए है और जितने total पहले थे उन दोनों के ratio को degree of dissociation, association या fraction of dissociation, association कहा जाता है अब जब भी ये dissociation, association होता है या फिर alpha दिया होता है तो उस case में एक factor यूज होता है want of factor i ये want of factor किस तरीके से यूज होता है यहाँ पर मैंने box में बताया है आपको पता है colligative property 4 होती है जब dissociation, association नहीं होगा तो इस i का कोई significance नहीं है और जो पहले आपको formula बताये गए हैं वही use होंगे लेकिन जब dissociation, association हो रहा है तो उस case में ये जो i want of factor है इस सभी colligative property में multiply हो जाएगा जैसे यहाँ देखिए multiply नहीं हुआ है और यहाँ पर i से मैंने multiply किया है सभी colligative property में तो ध्यान रखना है कि आपको कोई ऐसा substance तो नहीं दिया जिसमें dissociation, association की possibility होती है या simply वो एक weak electrolyte है जादा तर question में carboxylic acid दिये होते हैं organic carboxylic acid जो weak electrolyte होते हैं और उन्ही question में ये वाला concept apply होता है अब हम इसमें आगे देखेंगे क्या क्या चीज़ें पढ़नी हैं मैं अब यहां पर एक और चीज़ है देखें जैसे i से alpha निकालते है alpha से k a i होता है want of factor alpha होता है degree of dissociation, oblique association और उसी से k a निकलता है यहां पर जो k a है वो है dissociation constant of acid constant of acid यह है k a दो दोस्तों question में जब k a दिया है उसका मतलब भी यही है कि substance dissociate यह associate हो रहा है अब उसके बाद question यह उठता है कि यह i कैसे निकालेंगे तो सबसे पहले हम i निकालने का तरीका सिखेंगे i निकालने का पहला फॉर्मूला है observed colligative property जिसको मैं कहूंगा OCP upon calculated colligative property यानि CCP OCP always given in question ध्यान रखियेगा given in question and CCP calculated by given data जो भी आपको data दिया गया हो उससे आप CCP यानि calculated colligative property find करेंगे यह है पहला फॉर्मूला observed colligative property OCP upon CCP दूसरा फॉर्मूला है I is equal to normal molar mass upon abnormal molar mass यह है आपका दूसरा फॉर्मूला normal molar mass दोस्तों कैसे निकालते हैं जैसे हम आज तक निकालते आये हैं glucose का molar mass 180 होता है कैसे निकाला carbon hydrogen oxygen इनके mass को add कर दिया निकल गया तो मतलब normal molar mass वही है जो हम आज तक सब की atomic mass को add करके निकालते हैं अब हम समझते हैं यह abnormal molar mass क्या चीज है अगर हमने यहाँ पर एक colligative property ली W2 upon M2 into 1000 upon W1 into KB यह जो चीज है यहाँ पर जो M2 है जो data दिया गया है उसको put करने के बाद जो M2 निकलेगा वही होगा आपका abnormal molar mass जो data दिया गया होगा उससे calculate करके जो आप molar mass of solute यानि M2 find करेंगे वो होगा abnormal molar mass यह है आपका दूसरा formula normal molar mass upon abnormal molar mass अब हम देखेंगे एक third formula देखें क्या है वो तीसरा है I is equal to total number of moles after dissociation association upon total number of moles before dissociation association यानि association dissociation कोई एक process होगी एक question में उसके बाद कितने moles हैं और dissociation association के पहले कितने moles हैं दोस्तों इस question को मैं इस formula को एक question के थूई समझा सकता हूँ तो देखिए क्या है वो question question निकाल लीजे example 2.12 क्या है देखेंगे अब इसमें example 2.12 ये question में करवा रहा हूँ इसमें दिया गया है 2 gram of benzoic acid dissolvent 25 gram of benzeen यानि यहां पर W2 benzoic acid का mass दिया गया है ये है benzoic acid और दोस्तों इसका formula भी दिया गया है तो आप M2 भी find करते हैं formula दिया गया है C6 H5 COOH molar mass इसका निकलेगा 122 gram पर mole ये है benzoic acid ठीक है अब इसमें आगे कहा गया है source आप depression and freezing point equal to 1.62 यानि delta TF is equal to दिया है 1.62 Kelvin मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि जो भी colligative property question में दी गई होती है उसको बोलते हैं OCP यानि ये चीज़ है OCP यानि observed colligative property molar depression constant दिया हुआ है KF यानि 4.9 Kelvin kilogram पर mole अब उसके बाद what is the percentage association of acetic acid यहां पर आपको alpha find करना है और if it forms dimer in solution अगर question में कह रहा है association तो आपको association वाला concept लगाना है अगर वो कह रहा है dimer तो वो भी उसमें भी association होगा अब देखे यहां पर simple सी बात है formula यूज होगा delta tf is equal to i into kf into m यह लेज़े अब delta tf कितना दिया गया है 1.62 i निकालना है और alpha कितना दिया kf कितना है 4.9 और यह क्या होता है m is equal to w2 upon m2 into w1 gram into 1000 यही formula होता है अब यहां देखे डबलू टू आपको given है 2 gram molar mass पता है 122 और w1 कितना एक चीज नहीं लिखी है उसमें उसमें दिया हुआ था 25 gram of benzene यह आपको w1 दिया है 25 gram of benzene यह question में already given है तो 25 into 1000 अब यहां पर इसको आप solve करेंगे तो i is equal to निकलता है यहां पर is equal to 0.504 यह निकला i दोस्तों ध्यान रखेगा when i is equal to 1 no dissociation oblique association ठीक है जब i 1 हो no dissociation association when i is less than one ठीक है means association i is more than one then dissociation यह तीन factors आप याद रखेए आपको answer अपने आप predict कर सकते हैं देखिए जैसे इस question में क्या कहा गया association हो रहा है तो i कितना आया one से कम आया इसलिए आपको पता चला कि आप सही जा रहे हैं कि मतलब association हो रहा है तो i कम आ रहा है इसका मतलब सही है यहीं पर i जादा आ जाता तो आपका question में जो calculation है या formula आपने put किया वो गलत है तो आपको दोबारा चेक करने की जरूरत है तो यहाँ पर i आ गया अब i से alpha निकालेंगे कैसे निकालेंगे question में कहा गया है कि benzoic acid associate हो रहा है और dimer बना रहा है तो देखिए हमने लिया C6H5COOH 2 mol यह क्या हो रहा है associate हो रहा है यह लिजिए हो गया अब आप लिखेंगे at t is equal to 0 इस पर कितने mol है 2 mol स्टीचोमेट्रिक कोफिशियंट जो भी है वो आप लिख दीजे t is equal to 0 पर product तो बना नहीं होगा इसलिए आप यहाँ पर 0 लिखेंगे after some time after some time आप यहाँ लिखेंगे 2 minus 2 alpha क्यों जो भी यहाँ पर स्टीचोमेट्रिक कोफिशियंट हो वही आपको minus में कर देना है suppose that यहाँ पर होता 3 तो मैं लिखता 3 minus 3 alpha half होता तो half minus half alpha that's it जो भी स्टीचोमेट्रिक कोफिशियंट है उसके टर्म्स में आप लिखेंगे 2 minus 2 alpha क्योंकि यहाँ 2 है और यहाँ पर 1 है तो आप लिखेंगे alpha that's it अगर यहाँ पर 3 y 2 होता तो मैं 3 y 2 alpha लिखता simple अब उसके बाद i का हम यह वाला formula लगाएंगे जो कि मैंने कहा था मैं थोड़ी देर में सिखाऊंगा तो देखे total number of moles after dissociation और association यहाँ पर यह है after association यह जो चीज यह और यह यह इन दोनों moles का sum होगा total number of moles after association तो क्या लिखेंगे आप 2 minus 2 alpha plus alpha और 2 plus 0 यह होगा total number of moles before dissociation association यानि 2 plus 0 तो 2 ही होता है अब इसको आप solve करेंगे i is equal to 2 minus alpha upon 2 यहाँ पर i की यह वाली value डालती है 0.504 is equal to 2 minus alpha upon 2 तो यहाँ पर alpha की value आएगी 0.992 अब यह आपको percentage में find करना था तो 100 से multiply करतीजे is equal to 99.2% यह आपका final answer है यह question 3 number में और 5 number दोनों में आता है इसलिए इस type के question को ध्यान से देखिए इन में lengthy question भी होते हैं इसलिए ध्यान से समझिए इस से related question है 2.13 इसके अगले वाला example 2.32 and 2.33 इस तरीके से मैंने इस chapter के सभी topics को अपने चैनल पर upload किया है आप continuously देखते रहिए अब मैं अगला chapter पढ़ाऊंगा aldehyde, ketone and carboxylic acid part 2 का third chapter यानि unit 12 ठीक है Thank you